हेलो अच्छों वेल्कम डू माई योट्यूब चैनल जो जैसे इस्टडी मैं हमें जोती गुटा मैं लेकर आए हुँ टेन क्लास की मैं जिसके एकसरसाइज है 6.3 और कोश्चन जो है वो है इस कोश्चन को ध्यान से समझ भीएगा ठीक है तो कोश्चन जो है वह हम से कह रहा ह है ठीक है यह हमारा कुश्चन के कोड़िंगे अपना डाइग्राम जो है वो बना दिया अब इन्होंने हमको दिया क्या है वह इन्होंने दिया है कि जो हमारे बुजा है यह भी ठीक है इसके समान पाती है यह समान पाती है पीक्यू के और ऐसे ही सेम हमारा जो एसी है वह है हो जाएगा पी आर हमारी जो मदिका दी गई है एड जो हो हम इसके पी एम के छिट है जो हम पूर्ट की गई है दी गई है पहले तोह दाइंगरमन को समझ दे यह घर हमारे दो तुन को दिये गए जिनने हैं बारतर पर इस वाली theo कानिपाद जो है वह नहीं दिया ग्यादि हैं मधिकाओं कानिपाद दे दिया है इनों ने चुश हम आप्प के वचיהए ho दिए इसम पाएं और हम वह खेलट में सकते हैं कि भाई हमारा यह दोंहें सामर्प किसी करना है सम रूप हमकैसे कर सकते हैं कि कि हमको ये वाली अगट लगा वर ये वाढबर हो जाए तो हम पह सकते हैं कि यह दोनों इसे ही संबूप हुजाएंगे तिक है कॉन से मरी समूरूपता लग fransone दी नियλλά सब होगा कैसे इसके लिए हम क्या करेंगे हम यह कुछ रश्चना करने पड़ेिदी कि तो हम यहां दूरेंगे अब हाया यह है यह सिद्य करना ऑन यहां भी लिख सकते हों तो रही हो रशना क्या करेंगे हमारे जो भूजा अबी का मध्य बिंदू हम यहां पर ले लेते हैं तो प्यक्यू और एन ले लेते हैं ठीक है अब हम क्या करेंगे seulement क्यों किया है यह हमने क्या है यह हमें इसलिए वा adesso हैं इसको हमक्या करते हैं यहां इस हिस्से के संभ रूप करते हैं इसी आधे वाले सेL हो शाजएगा लूज जा कि यहां को मधिका है अलला कि मैंने कई बार आपको को पताया है मैं बता दे रहे हूं मदिका जो वोती है कैसे बनाई की जाती है जो हमारा आधार होता है उसका हम म्द्य विंदू निकाल लेते हैं कि हैं कि अधार कहलो है यह मिंदू से कि दुवाला एंगल को इसके बराबर हो जाएगा बराबर подобais कि यह यह हुए दोनों पो पुरा एंगल को जाएगा जब डूनों को यह में रे जाएगा यह आप कितना समझ में आ गया अब इस चीज को करेंगे कैसे पहले तो हम रचना लिख देते हैं हम यहाँ पर लिखेंगे A B का A B तथा P Q का मध्य बिंदू को क्रमसा D और M से मिलाया यह हमने काम किया है तो यह काम जो है हमने यहाँ पर लिख दिया अब हमें करना क्या है सबसे पहले हम यहाँ पर क्या देखेंगे कि यह यह जो A वाला हिस्सा है ठीक है और इदर हमारा कौन सा हिस्सा है था यहां पर क्या दिया था A he A Ken चेश के बराबर हो गया फिलाल हमें इस Сकी नहीं है इस चोटे। वाले त्र็बुज की बात करनी नहीं है तो हम एस बाले की बात करनी है इसमें हमारा रहा है या तो यह जो है तो यह नहीं है ब्राबर हो या के बहुद advocacy दूगन अनु किया बाबर है यह तो यह दूगन से प्लिखा हुआ थैंट तो यह हमारा यह अथ An आपस से हम वही लाइन लग और आपको चय से समझ में अब AB को हमने क्या convert कर दिया है यह हमारा आधा था AB का ठीक है आधा था तो मतलब AB का दुगना हो गया थो हम इसको क्या लिख देंगे टू ई लिख देंगे ऐसा ही पी क्यू जो है पी क्यू जो है किसके बराभर हो जाएगा पी कू में कौन सा इंसा ले रहे हैं यह वाला हिसा एक आधा हिस्सा है हैं कर दिया अभ हम क्या करेंगे वाइच हमारा दिया ज्यांगया है अब AC को हम कैसी convert करें ठीक है एसी को भी हमें इस तरीके से कुछ आधे हिससे convert करना है या कहलो कि AC को हमें ED के वरूप में अगर हम लिख सके तो हम ED के वरूप में लिख सकते हैं कि नहीं तो इतना आपको समझ में आ गया होगा अब हम यहां पर क्या देखते हैं कि हमारा जो AC वाला दिया गया है इसको भी हम इसकी एक बुझा हो गई यह बुझा तो हमें लेनी है यह चेस्ट हमारा लिखाई है तो इसको करने की प्रिफ करने की जरूरत ही यह हूं कि हां सी वाथ के इसवाले तर्गार कर रहे हैं लिए श्रेज करने कि जरूरत नहीं है इसको चेंज करने की ज़रूरत है और आपको नाइंथ में पड़ा होगा एक अनाइंथ की चल रहे हैं तिक आप देख सकते हो हां पर हमार वह से था एस पर निकालते हैं तो हम नियुक्त कि प्रमय बनती है जाके कोवाण से मध्यविंदूप्रम्हय अगर आपको याद हो इस मध्यविंदूप्रम्हय की अधसाफ से अ कि पजल जब किसी तपर गजकी दो कि मंत्य को नो को मिला देते हैंце होता है तो इससरी चोटी वे जो होती है तो हमारी वह कौन सी है हम यहाँ पर नाम डाल देते हैं मतलब क्या हुआ फिर से सुन लो मद्य-बिंदू प्रमय क्या कहती है जब किसी कि दो जब किसी त्रिगुज की दो भुजाओं के मद्विंदों को मिलाते हैं तब तीसरी भुजा जो होती है वो हमारी मद्विंदों को मिलाने से बनी रेखा की दुगनी हो जाती है ठीक है मतलब एक को क्या लिख सकते हैं एसे ही मतला हमारा यहां पर क्या था क्या तो देख सकते हैं प्यार जो है यह मद्विंदू अधिंक इसका मद्विंदूं है तो पी आर जो है हो जाएगा मन्न का दुग न हो जाएगा तो हम क्या यहां से लिख दिया अब क्या करेंगे यह जो है ऑंप कर टू ऐडी अपन त्यम्स अब देखु दोनों उच्छोटे वाले हमारे त्रिबुच यह दो हमारे दोनों जो चोटे वाले इनकी सारी संगत हो जाएं यह यह कहा है यह एपन पीएंच एडी अपन एडी अपन में ठीक है एस में भी लिखना पड़ेगा हमने इसमें क्या किआ ता हमैं एंट रहेज पाइध मैं दिना पड़ेगा यहाः नहीं परखना हां रहा ऊता है न समझ में से सम्रूपता से हमारा क्या हो जाएगा तड़िध्य कौन सा है एट है breeding उभ्य गर दिजए सम्रूप हो जाएगा तुन पी तो इसके सारे एंगल सारी फुजाए जो है वो भी सारी हमारी कैसी हो गए बराबर हो गए तो हम कहा सकते हैं आता कोड़ ए मेधिव बराबर हो जाएगा को और यह ए ठीक है कौंसा हमने बराबर कर दिया है इस समुरूपता से यह वाला एंगल यहां पर लिख सकते हैं इसी प्रकार क्या हो जाएगा इधर इस्सा जो है अब यह मेरी क्या थी मदिका का इस हिस्सा के बराबर है सेम alcanz यहाई मधिका में का यह सिचなた ही इसे अभी इसी संहीट दिया तो यह वाला इसास भी अपने आप इसके बराबर हो जाएगा इसी प्रकार में क्या लिए देंगे इसको हम समीकर्ण नंबर दो मान देंगे अब दूसरी हमिकर्ण में हमने क्या किया है यह वाला हिस्सा इस वाले हिस्से को इस वाले हिस्से के बराबर कर दिया अब हम क्या करेंगे इन दोनों समीकर्णों को क्या कर देंगे हम जोड़ेंगे ठीक है इसके लिए बगा यहाँ नहीं किया है वो कर दें तो इतना हो गया अब हम यहां पर क्या लिखेंगे अब हम यहां पर क्या लिखेंगे समीकरण एक प्लस समी करण दो से इससे हमारा क्या हो जाएगा हम इन दोनों कोड़ों को जोड़ देंगे कोड़ E A D प्लस कोड़ D A C बराबर कोड़ N P M क्लस क्या है M P R M P R ठीक है इन दोनों कोड़ों को देखो B A D प्लस D A C मिलके हमारा क्या बन गया पुरा A कोड़ बन गया तो हम इसको क्या लिख सकते है कोड़ B A C ऐसे ही इन दोनों कोड़ों को मिला के इस वाले कोड़ों इस वाले कोड़ों को मिला के हमारा क्या बन गया Q P R क्या बन गया है Q P R हम यहां पर देखते हैं कोड A बराबर ऑगया को एक कोड़ P के कर दिया है यही के आ अत्रबूझा número सी ठी क्यू आर में में तिक है अब इतनी चीज तो हम्को दी गई था 仔 कि एपान इपाउन फिए पी खार शिकर यह फो दी लेंगे हिसा यहां के न्याफ कि यहां वाँ एंगल यहां पर लिख दिया तो हम यहां पर यह लिख देंगे कोड A is equal to क्या अभी सिद्ध किया तो हमारा बुजाय मिल गई एंगल भी मिल गया तो हम यहाँ पर क्या लगा देंगे, अतहा, As, As, सम्रूपता, की, कसौर्टी, से, इस कसौर्टी से हमारा क्या हो जाएगा, तरिबूज जो है, हमारा काौन सा, A, B, C, सम्रूप हो जाएगा, तरिबूज, P, Q, R के, कुश्चन जो है काफी लंबा था थोड़ा समझने की जरूरत थी इस कुश्चन को और फिर लालो आपको बता देते हैं कैसे हुआ जब हमारी दो बुजाओं कानपाथ दिया होता है समानपाथ में होते हैं तो उनके बीच के एंगल अगर बराबर हैं तो वह दोनों त्रिवि लेंगे अगर आपको फ्री में बुक्स बगारा ठीक है सारे चैप्टर के सलूशन सारी बुक्स सबकुश फ्री में चाहिए तो आपको इसके लिए हमारे एप चोड़े सिस्टेडी को डाउन्रोड करना पड़ेगा जो आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा बिलकुल फ्र में तो आज की क्लास में बस इतना ही में के नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाइब